हुआ है है कि सू फ्रेंड्स वी इस डरी आपाडिक अवर टॉपक हूँ वह तो इसमें एक पार्टिकल ज स्ट्रेट लाइन पर चलती है इसमें तीन केसे लेंगे पहला लेंगे मोसं कॉंस्रेट एक्सलेशन जो size आपके 8, 9, 10 classes का ही recap है दूसरा हम लेंगे motion under gravity धर्थी के पास जो motion under gravity होता है वो भी इसी के special case में आएगा अगर height बहुत कम हो radius of earth के comparison में और तीसरा जो case है वो हम लेंगे variable acceleration जिसके लिए हमें calculus की नीर पड़ेगी हम तीनों के लेंगे बड़े smoothie लेंगे हम सबसे पहले देख रहे हैं कि motion उन्हें straight line का मतलब किया है 1D motion का मतलब है motion उन्हें straight line यह एक particle है जो इसी straight line पे चल लेगे समझे इस straight line है यहाँ पार्टिकली इस यह पार्टिकल हमेंसा इसी line कर रहती है यानि कभी भी कुछ दो पार्टिकल कर लेंगे उनको जो जोईन करेंगे वो हमेसा एक line पे line करेंगे different time है जो पार्टिकल की position होगी जैसे एक बार यहाँ पर है पार्टिकल एक बार यहाँ पर है पार्टिकल एक बार यहाँ पर यहाँ पर है पार्टिकल आप किसी किसी भी एक पॉइंट को हम क्या माल लेते हैं और हम यूर फ्री टू टेक एनी पॉइंट आज ओरीजिन देने के बाद आपको एक डारेक्शन देना होगा अजिए को डारेक्शन देना होगा। राइट वार्ट को हमने positive direction मान दिया तो यानि यह हमारा axis ले क्या हो गया x-axis का positive direction और यह क्या हो गया negative direction इस तरह से हमने एक coordinate system define कर दिया समझे यह हमारा frame है समझे यह reference frame है इसमें हम work करेंगे अब हम किसी भी चीज़ को कर सकते हैं रखेगा हमने सबसे पहले क्या क्या जिस स्ट्रेट लाइन पर पार्टिकल है चन रही है जिस स्ट्रेट लाइन उसके किसी भी पॉइंट को origin मान गया take any one point on the straight line as origin second हमने किसी एक direction को पॉश्य direction मान गया यह हो गया plus axis यह हो गया minus x-axis ठीक है अब जो हमने अभी माना उस पे हम कायम रहेंगे throughout the motion पूरे problem solving पूरी motion में हम इस frame को use करेंगे कैसे use करेंगे हम सबसे पहले quantity define करते है जिसको बोलते है position position का मतलब है location location का मतलब है where is the particle यह particle है कहा हम जानना चाहते है यह particle है कहा समझे position का मतलब location location का मतलब where is the particle हम जानना चाहते हैं इस straight line पे infinite points है हमारी particle इस समय कहा है हम इसको खोजना चाहते है तो समझ यह है इसको हम कहते है यह equal to होता है x coordinate of the particle x coordinate of the particle 1d motion में सिर्फ x coordinate यह काफी है आपको location बताने के लिए y object का काम नहीं पढ़ता है x coordinate समझे हम कहे रहे हैं कि x1 की value मान लेते है प्लस 4 meter है इसका मत्तब है particle इसका मत्तब है कि particle is located particle is located 4 meter 4 meter right of the origin plus sign का मत्तब क्या है right और 4 meter का मत्तब क्या है distance 4 meter पर है बट किदर है positive direction की तरफ है इस coordinate system के according 4 meter right of the origin हरुम कह रहे है text 2 यह मान लेते है minus 3 meter इसका मत्तब क्या है यह minus 3 meter का मत्तब है minus का मत्तब है direction और 3 meter का मत्तब इसका मत्तब है particle is located particle is located 3 meter left of the origin अगर पार्टिकल किसी समय पी पर है यह पॉइंट पी थी जहां यह पार्टिकल थी तो यह जो है यह पार्टिकल पर थी तो यह यहां पर थी position 1 जब यह पार्टिकल 2 पर थी एक्स 2 समझे तो यह left 3 meter थी तो अभी जो इसका अगर वेक्टर में देखेंगे इस तरह होगा यानि कि यहां अगर यह point का नाम क्या है Q है मान लेते हैं अगर इस point का नाम Q है हम इसको क्या कहेंगे इसको कहेंगे this is OQ हम Q नहीं कहेंगे O P O Q O S O R O T starting point O O से P तक O से Q तक यह होता है position यह होता है position ठीक है तो position आपको plus और minus sign देखिए आपको पूरे straight line पे कोई ऐसा दो point नहीं मिलेगा जिसकी position same होगी क्योंकि अगर distance same होगा कोई भी हर point infinite point नहीं पे but हर point की unique value of position है आपको magnitude same मिलेगा तो sign अलग मिलेगा एक right होगा तो एक left होगा same distance पे और magnitude same मिलेगा तो magnitude कभी same नहीं मिलेगा इसका मतल है हर point का unique value of x-coordinate है क्योंकि हर point एक unique value of position को define करता है ठीक है अब देखते है next हमारा है displacement displacement क्या होता है change in position position में कितना change आया x-coordinate में कितना change है इसको बोलते है displacement तो समझे displacement हो जाएगा x-final-x-initial इसको बोलते है delta x delta का मतलब होता है change जब बड़ा change होता है हम लिखते है delta x जब छोटा change होता है तो लिखते है dx तो delta x जो है change in x वो क्या मतलता है position ये जो होता है line joining starting point to end point होता है starting point or end point को join कर दिए एक 3 बनेगा एक ऐसा 3 एक ऐसा vector जो की starting point and end point को join कर और उसको बोलते है displacement ठीक है, starting point जैसे A starting point तर B end point था, तो A से B तक के line को हम बोलते हैं displacement, ठीक है, तो देखे, जब X coordinate बढ़ेगा, आपको displacement आएगा positive, तीर right के तरफ होगा, according to this science convention, और जब भी X coordinate घड़ेगा तो इधर के तरफ रहेगा, तो समझे इस बात को माल लेते हैं, हमारा X initial जो था, वो कित plus 10 meter, यानि हमारा displacement, जो हमारा displacement delta X होगा, वो होगा, X2 minus X1, X final minus X initial, कितना है, plus 6 meter, now plus 6 meter आपको क्या बतारा है, the particle has moved 6 meter rightwards, particle has moved 6 meter rightwards, इसका मतलब क्या है समझे, that particle has moved 6 meter, अगर हम starting point A, अगर हम इसको starting point कह रहे है A, और इसको final point कह रहे है B, अगर हम A से B को drive करेंगे, यह ऐसा arrow बनेगा, इसकी length कितनी होगी, 6 meter, इसकी direction क्या होगी, rightwards, ठीक है, यह इसका मतलब है, समझे इस बात को, अगर हम यहाँ पर एक चीज समझने वाली बात है, देशिए, अगर हम origin को यहाँ नमाने, यहाँ मान बात है, अगर हम origin को shift कर दें, हम origin को change कर दें, समझे एकर हम we 15, we are here or here, राighed कहीं और ले लें, X score भी बदल जाएगा, X initial भी उसी amount से बदल जाएगा, X initial भी उसी amount से बदल जाएगा, X final भी उसी चीज से बदल जाएगा, जितना इसमें जोड़ेगा या ठटेगा, उधना इसमें भी जोड़ेगा या ठटेगा, इसीलिए ये value x initial बदल जाएगी, x final भी बदल जाएगी, लेकिन displacement वही रहेगा, तो जब डिफ्रेंस करेंगे, जब इसमें आपने कोई सेम चीज जोडा, इसमें कोई सेम चीज जोडा जब दोनों कोई सब्ट्रेट करेंगे, x final भी बदल जाएगी, अभी बही आएगा, इसीलिए हम इसको, हम इस quantity को, जो position vector होता है, इसको बोलते है, false vector, इसको बोलते है false vector, इसको बोलते है false vector, बट ये जो होता है, इसको क्या बोलते है true vector, समझें, because displacement is independent of choice of coordinate system, this depends on, position depends on, depends on, choice of origin, but this is independent of choice of origin, आपके उसको बोलते है, ना समझें, यहाँ ये positive, ये positive, आपने ऐसा करते है, ऐसा भी हो सकता है, कि x initial की value ऐसी हो, आपको ऐसा भी आ सकता है, कि x initial की value माल लेते हैं, कि minus 10 meter थी, और x final की value माल लेते हैं, कि minus 6 meter थी, तो जब x final, देखिए, sign के साथ, जब x final, minus x initial करेंगे, देखिए, आपका delta x जबाएगा, displacement हो जबाएगा, x final means minus 6, minus x initial means minus 10, तो कितना हो जाएगा, plus 4, देखिए, 10 minus minus plus, यह जबाएगा, plus 4 meter, so, plus आ रहा है, देखिए, initial coordinate में minus, final coordinate में minus, देखिए, displacement क्या, plus, क्यों, क्या है, x coordinate बाएगा है, बिल्कुल बाएगा है, तो कि minus 10 के comparison में, minus 6 क्या होता है, बड़ा होता है, समझ यह, कि minus 10, जब minus 6 बनेगा, तो minus 10 में, चार्ज जोरने पे, plus 4 को जोरने पे, minus 6 बनेगा, यह जब बाएगा है, गटने रहा है, यह आपका यह vector बनेगा, वो यहाँ पर इस तरह से बनेगा, माइनस 10 यहाँ पर था, और minus 6 यहाँ पर है, तो A to B, starting point to end point, यह जो बनेगा, यह right one बनेगा, तो समझ यह, अगर दोनों coordinate negative है, initial coordinate भी negative है, final coordinate भी negative है, तो भी displacement positive हो सकता है, कब अगर x coordinate का magnitude बाद में छोटा हो रहा है, तो, और अगर, यह यहाँ से यहाँ होता, तो क्या होता समझे, तो समझे, displacement positive होने के दो सेनेरियो है, पहला, कि आपका दोनों x coordinate positive हो, और negative भर रहा हो, आपके दोनों x coordinate positive हो, और negative भर रहा हो, या आपके दोनों x coordinate negative हो, और negative घट रहा हो, या आपका पहला x coordinate negative हो, और दूसरा positive हो, तो पक्का हो, right one, तो समझे, तीन केसे हैं, जो है जो ने एो उसकेस में हो रहा है वो बाग यह फिर हो और ळिर लिख स्कोर्नेटट कि बरने श्काड़ने कीपागे Gil उसकेस्मेंट हिर जो सक्केस्याender थे गढ़ने कीबात मतलते हैं हम साइन को भी यहते हैं थे? तो इसको याद रखेगा की यह जो चीज होता है यह हमारा displacement vector होता है इसको मोलतेancies displacement याद रखेगा थे छाइस में जरूरी ही नहीं है कै इसलरीमें डिस्टान सेन हो displacement may not be equal to displacement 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 may not be equal to may not be equal to distance अब भी distance की बात नहीं कर रहे हैं हम बात करेंगे बात करेंगे ठीक है तो distance displacement अलग अलग चीज़ है जो दो हो सकते हैं कि एक जैसे अब देखिए तीसरा quantity है velocity velocity होता है rate of change of position हर second particle की position particle की x-coordinate कितने amount से change हो रही है हर second particle की x-coordinate कितने amount से change उसको हम कह सकते हैं every second what is the change in the position या हम कह सकते हैं change in the x-coordinate change in the x-coordinate so अगर हम average value velocity की बात करें यह होता है position final x2 minus x1 by t2 minus total displacement by total time इसको delta x by delta t क्या सकते हैं क्योंकि किसी भी change की किसी भी quantity x के बड़े change को हम delta x से denote करते हैं और बहुत छोटा change हो बहुत negligible change हो तो instantaneous value बोलते हैं यह होता है dx by dt इसकी लागू calculus देखना होगा ठीक है अभी हम पहला case के रहे हैं यह वाला ठीक है ठीक है और जब t2 होगया माल लेते हैं 5 seconds तो माल लेते हैं यह इसको माल लेते हैं यह 3 seconds होगया तो माल लेते हैं कि x2 की coordinate उसमें जो हम ही लेखी वह x coordinate जो था that is equal to suppose minus 4 meter अब जब देखते हैं इसके लिए हमारी velocity के आएगा तो velocity के आएवरेज value नितालें तो आएगी x2 minus x1 means minus 4 minus x2 minus x1 minus 10 by t2 minus t1 means 3 minus 0 that would become equal to 6 by 3 and that would be equal to 2 meter per second समझें इसको मिश्तर लेख सकते हैं plus 2 meter per 1 second इसका मतलब क्या है समझें इसका मतलब है कि हर second particle की coordinate 2 meter से बर रही है इसका मतलब है every second every second x coordinate increases plus का मतलब है increase increases by by 2 meter इसका मतलब क्या होगा समझें अगर हम इसको यह plot करना चाहें देखना चाहें हम यह देख रहे हैं t is equal to 0 पे जब d की value कितनी थी 0 थी x की value कितनी थी minus 10 थी इसके बाद निकालना चाहते हो तो 4 second पे फिर से क्या करो इसमें फिर से क्या करो minus 2 sorry plus 2 कितना हो जब 5 second होगा फिर इसमें plus 2 कितना है 0 यह t is equal to 5 second पे origin पे पहुंच जाएगा क्याने का मतलब है यह velocity एह ले velocity आको क्या बता रहा है बता रहा है कि हर second particle की coordinate दिखे 2 meter per second का मतलब है 2 meter plus 2 meter per 1 second plus 2 meter per 1 second यहनि हर second इसके x coordinate में increment हो रहा है जुर रहा है gain हो रहा है कितना? plus 2 का gain होता जाना है यह एगर किसी case में हमको आता velocity minus 2 meter per second यह आता minus 2 meter per second का मतलब है हर 1 second के बाद उसके x coordinate में 2 घड़ता जाता 2 घड़ता जाता अब समझे इसको जब यहां हमने इस case को लिया था minus 10 और minus 4 minus 10 और minus 4 तो इसका मतलब यह हुआ कि जब यह velocity हुने निकाला तो सुरु में x coordinate भी minus 10 थी minus ही है दोनों minus है हरा की particle की x coordinate minus ही है throughout the motion अभी यहां तर x coordinate minus है लेकि वेलोस्टी क्या है plus है क्यों? क्योंकि x coordinate minus में है x coordinate minus में है initial and final दोनो लेकिन magnitude घट रही है लेकिन magnitude घट रही है इसका वेलोस्टी पॉस्टीव है similarly अगर दोनों x coordinate starting and final दोनों x coordinate क्या होता? positive होता तो velocity positive होती ही अगर x coordinate भार रहा है समझो अगर यह minus 10 से minus 4 हुआ तो velocity positive और अगर यह plus 10 से plus 4 होता plus 10 से plus 4 होता तो velocity negative तो plus 4 ही 10 यहां होता plus 4 यहां होता पार्टिवी इस तरह चलता पाता तो जब x coordinate हम कहे रहे हैं कि x coordinate भारेगी तो velocity positive है x coordinate घड़ेगी तो velocity negative है इसका मतलब है कि उसमें आपको sign के consideration रखना है क्योंकि जब positive चीज़ बढ़ती है तो उसका magnitude भी बढ़ता है लिए जब negative चीज़ बढ़ती है तो उसका magnitude घड़ता है इसका राटर रहोगी velocity negative होगी ठीक है अब मारा फूर्थ quantity है x immigration देखते हैं तो friends मारा चौछ़़ा topic है वह है x immigration यह क्या होता है rate of change of velocity velocity जोड़े वो बढ रही है अगर constant नहीं है change हो रही है तो वहाँ एक acceleration आता है non-zero तो समझ यह यह होता है अगर आध्यव्वरी अख्यवरीत की आख करें तो चेंग पर तैमे ते के लिखता है, एकस्टां की निकाल रहे हो द्र सबस्द के लोगर अगर अगर जरीवश्वरीत की बithणे निकाल वरे है.. तो अगर आभ एकस्टां की बात करARS, यह है लिखतन पढ़ाना पड़ेगा मेरी जो केल्कुलस की जो वीडियो लेक्चर से डिफ्रेंसेशन इंटेगरेशन का अगर आप वो देखेंगे आप तो समझ पाएंगे उसमेरी सब्कुल डील किया हुए बताया गया है ग्राफिकल भी और मैथेमेटिकल भी तो इसको समझने के लिए इ पाइसरे के लिए पार्टिकल से जा रहा था महन लेजें लिए स्पीड एइ इसकोलोट जीरो से कि परिज़ने के दरो शारिए जो पैरिकल इजो इजा उने में अजब सोंगों तो हम ने देखा ये प्राटिकल राइट के फ़िजाने था till the speed of with a speed of step 10 m थेक है हमें इसकी acceleration निकालने है average acceleration हम निकेंगे average acceleration is equal to v2 minus b1 समझेगे sign currency according जब v2 लेंगे यह होगा v2 minus b1 by t2 minus d1 जो v2 हमारा है वो है plus 10 है क्यों plus 10 है जो कि v2 final positive right word है 10 तो है यह right word है initial velocity क्या थी minus 2 थी हमारे right word positive है तो यह negative velocity है देखिए अंतर है lift और right बेंतर है lift velocity minus 2 right रहता तो plus 2 दों सेम नहीं है यहां कहले कि माइनस of minus 2 समझ गए by t2 minus t1 देखिए t2 minus t1 का मतलब है t2 minus t1 4 minus 0 तो यहां से आप देखेंगे आपको आ रहा है equal to plus 3 meter per second plus 3 meter इसका मतलब क्या है this is sorry plus 3 यह तो meter per second में था और यह second में है dollar per second square plus 3 meter per second square यह होगा actual lesson यानि कि इसकी value है कि plus 3 meter per second per 1 second समझे इसको हमें कैसे जीत रहे है plus 3 meter per second per 1 second यानि हर second इसकी velocity change हो रही है कितने से plus 3 से हर second इसकी velocity कितने हो रहे है change इसका मतलब है each second each second velocity increases by प्लस 3 meter per second increase क्यों क्यों प्लस है decrease अगर यह minus क्या लिए decreases by समझे इसका मतलब यह t is equal to 0 पर था कितना था t is equal to 0 पे देखे कितना था ग्राफ्टी कितना था 2 meter plus 2 था t is equal to 1 पे क्या करेंगे इसमे sorry minus 2 था t is equal to 0 पे यह क्या था minus 2 था t is equal to 1 पे t is equal to 2 पे t is equal to 3 पे t is equal to 4 पे and t is equal to 5 पे जब minus 2 t is equal to 0 पे minus 2 meter per second था t is equal to 1 second था इसमें क्या करेंगे तीन जोड़ो में इसमें तीन जोड़ो कितना था plus 1 कि यह राइट चल रहा है किसी स्पीड से 1 meter per second इसकी स्पीड क्या होगी meter per second спокой meter per second की meter per second में meter per second में this will be plus 1 3 में तीन जोड़ो 1 प्लस obs vacuum 3 जोड़ो 2 था 3 जोड़ो 1 में आप 3 d जोड़ो 3 प्लस obs सुमझ रहा है wreckage hypothesis the further sei this is cable प्लस 60 यह बढ़ता जाएगा हम इसको निकाल सकते हैं ठीक है तो याद रखिए कि एक्सिल रिसम जो है वो बताता है every second what is the changing so जह हम लिखते हैं 3 meter per second square वो basically होता है 3 meter per second divided by 1 second 3 meter plus 3 meter per second per second ठीक है अब देखिए हम एक term होता है जर्क देखिए quantity होता है जर्क जर्क जो होता है वो होता है rate of change of acceleration तो जर्क को define करेंगे average value में average जर्क is a2-7 by t2-2 यानि delta a by delta t और इसकी instantaneous value निकालती है तो da by dt इसको बहुता है जर्क जर्क बहुत कम यूज होता है कैनिमेटिक्स में पर यह एक quantity है देखिए negative acceleration का मत्तब है अगर एक्सिलरेशन निकेटिव है जर्क जमाल लिए minus 3 meter per second square that means minus 3 meter per second per second minus 3 meter per second per second इसका मतलब है हर second change in velocity कितनी है minus 3 meter per second लेकिन इसका मतलब यह नहीं है हम speed कि बारे कुछ बोल सके समझे क्यों नहीं बोल सकते है speed may or may not increase or decrease speed होती है magnitude of velocity तो समझ यह अगर एक्सिलरेशन समझ माइनस 4 meter per second square है तो इसका मतलब है अगर उसकी positive value है 10 है तो 10 6 बन जागा तो वहाँ speed क्या और ही घट रही है velocity तो घटी रही है 10 अगर 6 बन गया तो velocity तो घटी ही but speed भी घटी क्योंकि 6 is smaller than 10 लेकिन अगर minus 6 समझे यह यहां इसको लिख के बताते हैं अगर 10 becomes 6 10 meter per second becomes 10 meter per second becomes 6 meter per second because acceleration is what minus 4 meter per second square minus 4 meter per second समझे रहें ना अगर acceleration की value minus 4 meter per second per second है इसका मतलब है 10 फिर वह कितनी होगी 6 होगी यहां speed क्या होगी मतलब है यहां speed decrease करकी लेकिन समझे अगर minus 6 meter per second has become minus 10 meter per second अभी भी velocity क्या है decrease हो रही क्योंकि minus 6 में जब minus 10 बनेगा minus 6 में जब minus 10 बनेगा उसमें चार का decrease होगा बट यहां speed क्या होगी battery increase होगी क्यों होगी क्यों होगी magnitude of velocity होती है speed speed तो बहर रही है तो हम यह नहीं कह सकते हैं velocity में भी positive और negative नहींगिटीव और अच्टों क्या क्या थी this नहीं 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 होक्त है और बी आपी सबसी बल γोंशी दोर जी हो जबता है, similarly decreasing acceleration does not mean decreasing velocity, समझे है, अगर velocity decrease कर अगर acceleration decrease कर रही है, इसका मतलब है, acceleration decrease का मतलब है, कि rate of change of velocity decrease कर रही है, इसका मतलब समझे है, अगर किसी company का profit घट गया, इसका मतलब वो company launch में नहीं चले गए, if the company's profit have decreased, अगर company का profit पहले 50% था, 50% गेन हो रहा था, लेकिन आज वो 20% ही गेन हो रहा है, गेन अभी भी हो रहा है, बर जितना गेन हो था वो घट गया, समझे, gain का घटना, gain का घटना घटना नहीं होता है, घटने मतलब निगटी में जाना, समझे इसका मतलब, अगर मेरे पास, अब प्लस 2 mडe per second squared काले गिया, यानि acceleration काट गट गया, ऑचलेराई कहले कीतना था, accelerated पहले कितना था, प्लस 4 mpps squared अब कितना है, प्लस 2 mpps such Nicolas, इस समय, एक सकेंड में, इस समय, प्लस 4 mpps का gain हो रहा था, और सिब्सक्राइब बहुत अब क्या हो रहा है step size घट गया यानि यह कम एमाट से बहुत नहीं है तो व्लास्टी acceleration का decrease करना इसका मतलब है कि हर second जो बहुत रहा था जो बहुत रहा था वो खट गया है इसका मतलब यह guaranteed नहीं है कि आपकी velocity negative हो जाएगी है velocity decrease कर रही है जिस rate से velocity बहुत बहुत रहा था वो घट रहा है समझो velocity का घटना और जिस rate से velocity बहुत बहुत रहा है तो आपको अल्य अब यह हो रहा है अब जो अब हो रहा है अब दो नहीं गया अगerson, decrease कर रहा है लेकिन, acceleration अभी ही क्या है positive है समझो? negative acceleration मतलब घटना इस knitôi सिद जफेंा आड एक्सेलिशन ऑगयर एक्सेलिशन ने है चुल पुज़रेजन अगर्श कर रहा है प मुरियर यह प्लस 45 सब्सक्राइब इसका मतलब इस मोमेंट पे हर सकेंड उसकी का इंक्रिमेंट ही हो रहा है लिए कम हो रहा है पहले सब लेकिन अभी भी वेलोस्टी बढ़ी रही है क्योंकि एक्सिल बेसर नेगेटिव नहीं हुआ है भी पॉस्टिव हो ठीक है है कि अगयुद की और मॉर्यन के तरफ यायरा है उसको कैसे चेक करेंगे अगयुद के तरफ जा Yuk crazा और हमाल कोई पार्टिकल अधृक्व यह लिफ्ल गया है इसका मतलब क्या है राइड है और राइट आय्ट वाजवाट जा रहा है लिफित आध वोट जा कर रहा है समझो अगर magnitude of x इंक्रीज कर रहा है यानि 10 12 बन रहा है या 10 12 बने या minus 10 minus 12 बने इस समझो या 10 बन जाए 12 तो हम भुलेंगे distance बढ़ गया या minus 10 बन जाए minus 12 यानि दोनों केस में एक common चीज है अगर distance अगर कोई चीज है कि magnitude of x बढ़नी चाहिए कि magnitude of x बढ़नी चाहिए कि magnitude of x बढ़ेगी इसका मतनब है x square भी बढ़ेगा अगर कोई चीज ही बढ़ रही है समय के साथ तो उसका differentiation positive आता है तो d of x square by d t positive आने चाहिए तो d of x square by d x into dx by dt chain rules यहाद 2x into dx by dt कि 2x into dx by dt कितनी है वी तो 2x into v 2x into v क्या होगी positive होनी चाहिए अगर origin से distance बढ़ रही है तो 2x into velocity positive बन चाहिए 2 to positive है तो x into velocity क्या होगी positive बन चाहिए यह कब होगा जब यहां तो x square by d positive हो यह x square by d negative हो देखिए यह कोई चीज राइट में है एक्स क्या है positive और velocity भी क्या है positive दोनन ने एक्स अने देशन से दिस्ट्टन्स क्या हो उसी तरह से अगर हम देखें अगर कोई यह सका मतलब वो ओरीजीन के तरफ जा रहा है उसका region से distance घठ राद थेके अब देखें कि is Pi reading अब करतिया आज खिके कोई पार्ट काने, किसी पार्ट कार्ट के स्पीड कब बढ़तिय नो स्पीड पर ना करेंस्पीड का मतब स्पीड का पर ना थे पार्ट के स्पीड बढ़ति, बढ़े कि इसका मतब था मैं ये इसी क्या बन जाए या प्लस 3 प्लस 4 बन जाए दोनों के सम कहेंगे स्पील बढ़ गई तो वेलासिटी के स्वायर बढ़ना चाहिए ठीक है तो इस केस में जब भी कोई ची बढ़ता है तो फंक्सन के काउडिंग क्या होता है उसका डिफरेंस से पॉस्टी बाना चाहिए जब भी कोई वो डिफरेंस समझ सकते हैं यह जादा समाज में आगा ठीक है तो देखें यहां मेरा लेक्चर जो है कैल्कुलस पे जो मैंने बनाया है उसको देखें लीजएगा आपको बहुत आसान जाएगा यहां देखें टू टाप्सटी होना चाहिए या दोनों नेगटिव होना चा कि अग्नी अग्रिखें ten गयाएगा है तो दोनों नेगेटिव इस पूरे केस को भाता है इस पीडिखेंश यहीज होता है यादेखें अग्नी लेकिन future कि इसका मत्फलिए नियुका मैंस्ट है नियुकि लtu के得 brag इन नियुक्त अर्ग कोई लगचियर्टी छेली जाइघग है đị बक़त इस के लिए ड़े इस केस को मोलते समझे इस बात तो एक्सिलरेशन का पॉस्टिव और नेगटिव होना आपको यह नहीं बताएगा स्पीड बढ़ेगी कि घटेगी क्योंकि सेम एक्सिलरेशन इसको मैं चाहू तो प्लस मान लू चाहू तो मान लू मैं स्यम this acceleration को plus मान सकता हूं, minus मान सकता हूं, तो speed बढ़ेगी एघटेगी, वो plus या minus से पता लिए चलता है, समझ लिएगा, plus A और minus A, this choice, your personal choice, personal choice, this my personal choice एग, मैं same acceleration को आप positive कह रहे हो, मैं इसको negative मान सकता हूं? कि युई मैं दिय्यक्शन उल्टा मानूगा positive उसे सेम एक्सलिशन को आप नेगरी बोलों मैं इसको positive मान सकते हैं लेकिन, speeding up और slowing down मेरे हाथ में नहीं है तो कि मैं अगर इसके एक्सलिशन, direction को उल्टा मानूगा तो velocity का direction में उल्टा हो जाएगा और हो सकता है आपके case में plus into plus आए और मेरे case में minus into minus आए और दोनों इस पाद में agree करेंगे कि speed बर रही है यह उसी तरह से speed घट रही है तो भी मेरे personal choice में depend नहीं करता है मैं plus मानों का velocity minus आगी plus into minus और आप minus मानेंगे acceleration को velocity plus लेंगे तो दोनों का agree करेंगे यानि कि plus और minus sign of acceleration से आपको यह नहीं पता चलता है कि speed बर रही है कि घट रही है समझेगा इस बात को और डिक्सिलरेशन का मतलब negative A नहीं है अगर हमारे पास retardation है समझे इस case में retardation है but acceleration इसको plus मानने है इसको क्या हो जागा minus हो जागा देखिए यहां retardation हो रहा है इसका मतलब हम एक्सिलरेशन को positive मान सकते है इसका मतलब हम एक्सिलरेशन को positive मान सकते है इसका मतलब हम एक्सिलरेशन को positive मान सकते है तो plus या minus sign of acceleration से आपको यह नहीं पता चलेगा है एकसिलरेसं घाल चेसिच पता है आपको केंसे बताब चलेगा ओटा जक isolation है अचै recommend स्क्राइब करेंगे और उसके नेश लेक्षर में हम क्या करेंगे, हम मोर्स अंडर ग्रावटी लेंगे, इसको देखिए, कोई डाउट हो ता पूछिए रहा